A massive two thousand feet wide asteroid will just miss Earth by zero point zero two nine astronomical unit. जी हाँ दोस्तों, एक बहुत ही बड़ा दो हज़ार फीट चौड़ा एस्टेरॉयड अपनी धरती के पास से गुजरेगा। ये अभी अभी बहुत ही बड़ी न्यूज़ आई है, मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। और इसके गुजरने का समय है नवंबर बीस। अभी आपको इसको पढ़ के सुनाता हूँ कि nasa ने क्या बताया है। देखिए, This two thousand foot wide asteroid has been given the name four eight one three nine four. इसको ना इसको डिस्कवर किया गया था और इसको डिस्कवर करके एस्टेरॉयड को उसको नाम दिया गया था four eight one three nine four. And in just a couple weeks it will have a close call with our blue planet. यानी कि कुछ सप्ताहों के अंदर ही ये आपके धरती के पास से गुजरेगा। NASA scientist believe that the asteroid will come with zero point zero two nine astronomical unit of Earth on November बीस। यानी कि नवंबर बीस को ये zero point zero two nine astronomical unit के साथ गुजरेगा। और इसकी उन्होंने स्पीड भी दी है। स्पीड अब मैं आपको दिखा देता हूँ कितनी स्पीड से गुजरेगा। आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे ये सताईस हज़ार किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आएगा, ये इसकी स्पीड होगी। तो आगे इसने बताया है कि an astronomical unit is the average measure distance between earth and sun. Astronomical unit के बारे में अगर आप इसने बताया है कि ये आपकी एवरेज, इसमें आप अर्थ से लेके अर्थ की सन की डिस्टेंस को मेजर करते हैं और अर्थ से सन की डिस्टेंस होती है वो आपके पास तिरानवे मिलियन माइल्स होती है। बट जबकि ये एस्टेरॉयड होगा वो दो पॉइंट सात मिलियन माइल्स अर्थ की आपके क्लोज होगा। तो ये गुजरेगा, ये आपकी न्यूज़ बतानी थी आपको। तो आपको बीस नवंबर के पास का इसका इंतजार करना होगा कि कुछ ही हफ्तों में ये ये न्यूज़ अभी आप टीवी स्क्रीन पे देख सकते हो। तो ये बहुत ही ट्रेंडिंग में है टॉपिक। तो मैंने आपको ये बताना था दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लीजिए इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you, take care, bye bye.